हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके पास भी है वीवो का फ़ोन और उसमें आपको दिक्कत आ रही है कि आपके फ़ोन में नेटवर्क नहीं आ रहे हैं, नेटवर्क को लेके आपको किसी भी तरह की दिक्कत आ रही है तो उसको ठीक कैसे करें, आइए जानते हैं। यहाँ पे मैं आपको चार से पाँच तरीके बताने वाला हूँ जिससे ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। सबसे पहला तरीका है जो कि आपको पता होगा शायद कि अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू करना, यानी कि रीस्टार्ट कर देना, इससे आपकी दिक्कत ठीक हो सकती है। पर इस तरीके से काम ना बने तो आप अगला स्टेप फॉलो करें। अगले स्टेप में क्या करना है, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। फ़ोन की सेटिंग में जाने के बाद आपको मिलेगा यहाँ पे नेटवर्क एंड इंटरनेट, इसे चालू करिए। यहाँ पे आपको मिलेगा एक option SIM card and mobile network, इस पर टच करें। यहाँ पे आपको मिलेगा मोबाइल डेटा, ये चालू रहना चाहिए। और यहाँ पे आप सिम वन सिम टू देख लीजिए आपको कौन सी सिम में दिक्कत आ रही है। तो सिम वन पे सिम टू पे टच करिए किसी एक पे जिसमें आपको दिक्कत आ रही है, ये आपका चालू होना चाहिए। यहाँ पे सिम नेम आप सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे डेटा रोमिंग चालू कर लीजिए अगर आपको नेट को लेके दिक्कत आ रही है। यहाँ पे आपको मिलेगा प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप, इस पर टच करें और यहाँ पे आप फोर जी या अपने हिसाब से सेटिंग कर लीजिए। मैंने फोर जी कर रखा है। इसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पे ऑटोमेटिक सिलेक्ट नेटवर्क, ये आप चालू कर लीजिए। इससे आपका जो फ़ोन है अच्छे से अच्छे नेटवर्क को ऑटोमेटिक सिलेक्ट कर लेगा। फिर आपको मिलेगा यहाँ पे एक्सेस पॉइंट नेम, इस पर टच करें। यहाँ पे आपको तीन डॉट मिलेंगे, इस पर टच करें और रीसेट टू डिफ़ॉल्ट कर दीजिए। अगर आपका नेट को लेके कोई भी दिक्कत होगी वो ठीक हो जाएगी। वोल्टी आपका चालू होना चाहिए और इसे बैक करिए और दूसरे सिम में भी आप ऐसे ही कर दीजिए। तो आप कर दीजिए यहाँ पे सेम, आपको वो ऑप्शन मिल जाएगा। तो इससे भी आपकी ये दिक्कत ठीक हो सकती है। फिर अगला स्टेप है अपने फ़ोन की जो सेटिंग है उसे रीसेट कर देना, यानी कि मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ और वाईफाई को लेकर जो दिक्कत आ रही है उसकी सेटिंग को रीसेट करना। तो आपको जाना है नीचे की तरफ, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होगा सिस्टम, इस पर टच करें, ओपन करें। यहाँ पे आपको मिलेगा रीसेट ऑप्शन, इस पर टच करें। यहाँ पे आपको मिलेगा सबसे ऊपर reset wifi mobile and Bluetooth, इस पे आइए। आपको अगर सिम वन में दिक्कत आ रही है सिम वन सेलेक्ट करें, सिम टू में दिक्कत आ रही है सिम टू सिलेक्ट करें। मुझे सिम वन में दिक्कत आ रही है, सिम वन करता हूँ मैं और रीसेट सेटिंग कर देता हूँ और अपना पैटर्न लॉक क्रिएट कर देता हूँ जो मैंने एंटर कर रखा है, और रीसेट सेटिंग पे टच कर देते हैं। हमारे फ़ोन में जो भी दिक्कत होगी वो ठीक हो जाएगी इन स्टेप को फॉलो करने के बाद। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कोई सवाल है तो कमेंट ज़रूर करें।